नमस्का दर्चकों आप देख रहे हैं TV30 इंडिया और मैं हूँ आपकी साथ सोनिया रगोवन्शी इस वक्त के खास कवर हात्रस के सासनी से आ रही है आईए नजर डालते हैं इस खास कवर पर सासनी में कोतवाली चौराहे से विजयगर जाने वाले रोड वर्षों से जगा जगा उखड़ा एवं तूटा पड़ा हुआ है जिससे वहन वारागीरों को आवागमन में बहुती परिशानी का सामना करना पड़ रहा है साथ ही इस रोड पर वहन दुरगटनाओं की संख्या भी काफी बढ़ गई है क्या नाम आपका रोगद्याल सर्मा पत्व नगला क्या परेशानी बेजयगर रोड पूरो टूटो हुआ है जी परेशान हो जाते हैं एक गंटा सास में तक लगी जाते हैं काउब आहनते जाएं दहचड मचड होते हैं तमाम पसुरिया हाल जाते ह बड़ी परेशानी होते है जावे में लेडी जो हों तो जो समझे लोग अदमरीसी है जाते हैं का करें तमाम रोड ऐसी पड़ी वही है कि गड़ा है रहे दुनिया के मोधी जी ने कहा है अगर रोड सभी सही होने चाहिए कोई सुनवाई नहीं करता हमारे यां की बिजयग इस स्कूल पर लगवक तीन चार स्कूल परते हैं और सभी के साथ ही समस्या है आए दिन ट्रांसपोर्ट खराब रहता है मेंटिनेंस में इतना ज्यादा पैसा जा रहा है कि बहुत ज्यादा हम लोग स्कूल रण नहीं कर पा रहे इतने परेशान है और इसके लावा आए द प्रॉब्रम डेली का साइए उनके साथ भी वही समस्या है एकसिदेंट्स वगएरा रास्ते में होते रहते हैं यह समस्या तो बहुत ज्यादा है ना प्रश्ना गुप्ता किस तरह की समस्य आ रही है रोड को लेकर के बिजयगड रोड तो जे दो साल ते ऐसो पड़ो है जाको कोई नतो जन्प्रतिनिदी सुनवाई ले रहे हैं जाई गवर्मेंट में कोई रोड की सुनवाई ना है जब कहा हमारे योगी जी का तो आदे सकता लेकिन मेरे ख्याल से कोई भी जन्प्रतिनिदी सासनी से जो बिजयगड मार गये उस पर तो कभी आज तक निकल के देखा ही नहीं है कि उस रोड का हाल क्या है आई समय एक दो बार मोगीक रूप से हम लोगों ने सिकायद भी किया है लेकिन परेशानी है आए दिन आपकी सेवा में होगा विजयगड मार्क भी आपकी सेवा में बहुत जल्दी होगा और इसके लिए हम लोग लगे हुए काफी काम हमने इस देशा में मैचियोर कर लिया है आने वाले तीन महिनों के अंदर अंदर टेंडर करा गे समर्पित करने का काम करेंगे हात्रस का लोकल चैनल टीवी थार्टी इंडिया उत्तर प्रदेश एवं उत्तराफन के प्रतिस्चित के वंग नेटवर्क को एवं OTT प्रेटफोर्मों के साथ साथ गूगल प्लेए स्टोर पर भी उपलब देए अपनी छेत्रिय खबरों के लिए आज ही टाउनलोड करें टीवी थार्टी इंडिया का एंड्रोइड एप इवं जुड़े रहें टीवी थार्टी इंडिया के साथ